तो जब भी घर में सब्ज़ी ना हो और सिर्फ और सिर्फ प्याज टमाटर रखे हो तो आप बना सकते हैं होटल और ढाबे से भी ज़्यादा अच्छी pyaj tamatar ki sabji. और इसी के साथ हरे प्याज वाला ऐसा नया लच्छा पराठा बनाएंगे जो काफ़ी क्रिस्पी और खस्ता बनता है।
तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं।
तो यहाँ पर हमने छोटी-छोटी प्याज ली है और ये लगभग 12 से 15 प्याज है। इसे छीलकर इसके बीच में हमें क्रॉस का निशान लगाना है। सारे प्याज पर निशान लगाने के बाद इसे एक साइड रखेंगे और लेंगे 3 बड़े टमाटर जो हमने बड़े टुकड़ों में काटा है। अब कढ़ाई में थोड़ा तेल डालना है और इसमें ये प्याज डालकर अच्छे से फ्राई करना है। जी हाँ दोस्तों, जैसे जैसे हम प्याज को फ्राई करते हैं ना, इसका हल्का मीठापन बहुत अच्छा लगता है और प्याज अच्छे से भूनकर कैरेमलाइज होती है। अब इसमें डालेंगे कुछ काजू और ये टमाटर। टमाटर डालने के बाद दोस्तों हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि आज की सब्ज़ी pyaj tamatar की बन रही है तो टमाटर ज़्यादा मैशी नहीं होने चाहिए। जैसे हम इसे थोड़ी देर पकाएंगे, थोड़ी देर ये भून जाएगा, उसके बाद हमें सारे प्याज टमाटर निकाल लेना है। बस कढ़ाई में हम 3 प्याज छोटी-छोटी और थोड़े से टमाटर और थोड़े से काजू रखेंगे, बाकी सारी चीज़ें निकाल लेंगे। और ये देखिए दोस्तों, हमने बस ग्रेवी के लिए इसमें थोड़े से काजू, टमाटर और छोटी 3 प्याज रखी है। अब इसमें ज़ीरा, लौंग, इलायची, काली मिर्च और दालचीनी के साथ साबुत धनिया डाला है और इसे अच्छे से पकाना है। अब देखिए जैसे जैसे हम पकाएंगे सारे प्याज टमाटर अच्छे से मैशी हो चुके हैं। अब इसे ठंडा करने के बाद मिक्सर में डालना है, मतलब मिक्सर के जार में डालना है और इसमें पानी डालकर इसे पीस लेना है। अच्छे से फाइन पेस्ट होने तक पीस लेंगे और फिर लेंगे कढ़ाई। अब हम ग्रेवी की तैयारी करेंगे। तो कढ़ाई में मैंने ले लिया है 2 बड़े चम्मच तेल, आप कम भी ले सकते हैं। इसमें ये जो पेस्ट हमने बनाई थी वो डालेंगे, फिर लहसुन अदरक का पेस्ट, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से मिलाना है। अब जैसे जैसे हम इसे कुक करेंगे ना दोस्तों, आप देखिए कि ग्रेवी का टेक्सचर कितना प्यारा आ चुका है। अब इसमें घर की थोड़ी सी मलाई डालेंगे, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। साथ ही डालेंगे कसूरी मेथी, 3 हरी मिर्च स्लिट की हुई और इसे अब अच्छे से मिक्स करेंगी। तो जब भी घर में सब्ज़ी ना हो और सिर्फ प्याज टमाटर हो तो आप ये लाजवाब सब्ज़ी ज़रूर बनाना। अब फ्राई किए हुए pyaj tamatar काजू ऐड करेंगे, थोड़ा पानी, स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद ढककर इसे हम 6 से 7 मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाएंगे ताकि सारा जो ऑयल है वो सेपरेट हो जाए और प्याज में ग्रेवी का शानदार टेस्ट भी आ जाए। चलिए दोस्तों, हमने इसे ढककर पका लिया है और ये हमारी गजब की टेस्टी pyaj ki sabji बनकर तैयार हो चुकी है। ये देखिए दोस्तों, टेस्ट इसका बिल्कुल वो होटल रेस्टोरेंट वाला ही आएगा क्योंकि ग्रेवी जो है ना वो हमने बिल्कुल होटल स्टाइल बनाई है। तो चलिए इसे हम सर्विंग बोल में निकाल लेते हैं।
तो जैसे मैं इसे निकाल रही हूँ, आप ग्रेवी का टेक्सचर देखिए दोस्तों, बहुत ही क्रीमी और बिल्कुल एक शाही सब्ज़ी जैसा टेस्ट आता है। तो ये तो हो गई हमारी सब्ज़ी प्याज की, लेकिन इसके साथ बनाएंगे हम हरे प्याज वाला लच्छा पराठा, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही खस्ता बनता है। तो इसके लिए आपको नॉर्मल चपाती का आटा ही लेना है, कोई अलग से आपको आटा नहीं लगाना है और इसे थोड़ा बेल लेना है। जैसे ही हम इसे बेल लेंगे, हमें इसके बीच में तेल और आटा लगाना है, क्योंकि आज हम बहुत आसानी से ये प्याज वाला लच्छा पराठा बनाएंगे। तो अच्छे से तेल और आटा लगा लेने के बाद हमें इसके बीच में ये हरी प्याज डालना है, बारीक कटी हुई। अच्छे से डालेंगे, फिर डालेंगे सफ़ेद तिल, बहुत अच्छा क्रंच आता है। और अब इसे रोल कर लेना है, अच्छे से टाइटली रोल करना है और फिर इसे हमें फोल्ड करना है बिल्कुल इस तरीके से। और अब बीच में इस तरीके से कट करना है, हाफ कट करेंगे और जैसे ही कट करेंगे और खोलेंगे ना, आप देखिए इसमें कितने सारे लच्छे आ चुके हैं। बस दोस्तों, अब इसके ऊपर थोड़ा सा आटा लगाइए और इसे बेल लीजिए। बहुत आसानी से ये बेल कर तैयार हो जाता है। तो इस तरीके से ये लच्छा पराठा बनाना काफ़ी आसान भी है और खाने में ये काफ़ी टेस्टी भी लगता है, क्योंकि सारे जो प्याज के छोटे-छोटे चंक्स हैं वो बहुत अच्छे से फ्राई होते हैं। चलिए दोस्तों, इसे अब हम सेक लेते हैं। तो तेल लगाकर अलटते पलटते सेकेंगे ना, तो ये जो प्याज है इसका सारा जो मॉइस्चर है वो रिलीज़ होता है, इससे पराठा काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी हो जाता है। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसे बहुत अच्छे से सेक लिया है और ये जो पराठा है बनकर तैयार हो चुका है। इसी तरीके से हमें बाकी के सा-, सारे पराठे फ्राई कर लेने हैं। और ये कितना खस्ता है ये देखिए, तो है ना बहुत ही शानदार और मज़ेदार। तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी आपको कैसे लगी। अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे ही एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care दोस्तों।